नमस्कार, मैं हूं ANUPAM ANOOP, आप देख रहे हैं THE KHABARDAR NEWS। अनकही बात अनूप के साथ। इस अंक में आज हम बात करने वाले हैं भारत के बिहार और कुछ लोगों की माने तो नेपाल के जन्म लेने वाले एक गरीब किसान के घर के एक ऐसे गायक की जिसने अपने जीवन में तीस हजार से ज़्यादा गाने अड़तीस भाषाओं में गाए हैं। अस्सी के दशक का वो मशहूर गाना कयामत से कयामत तक फिल्म का नाम था। आमिर खान अभिनेता अभिनीत फिल्म थी पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा। शायद ये एक ऐसा गाना था जो हर शख्स के, हर व्यक्ति के, हर संगीतकार, गीतकार और कहीं ना कहीं हर सिनेमा प्रेमी के दिलों में राज करने वाले गानों में से एक हुआ करता था। उस गाने के पीछे छुपे हुए स्वर को आज हम बात कर रहे हैं उदित नारायण झा के बारे में, जिसे ये पूरी की पूरी दुनिया उदित नारायण के नाम से जानती है। उदित नारायण के जन्म की बात करें तो साल था उन्नीस सौ पचपन, तारीख थी एक दिसंबर। बिहार के एक गांव में एक गरीब किसान के यहाँ उदित नारायण का जन्म हुआ। वहीं इसके साथ ही साथ कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है कि उदित नारायण का जन्म नेपाल के काठमांडू के पास हुआ था, लेकिन उदित नारायण इस बात से हमेशा इनकार करते रहे हैं कि वो नेपाल में जन्मे हैं। उनका हमेशा से यही कहना रहा है बिहार राज्य में ही जन्मे हैं। उदित नारायण के पारिवारिक पृष्ठभूमि की बात करते हैं तो हरि कृष्ण झा जो एक किसान हुआ करते थे, गरीब किसान थे, और माँ का नाम था इनके भुवनेश्वरी देवी। बड़ी ही मुफलिसी में इनका बचपन गुजर रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं इसी मुफलिसी के दौर में उदित नारायण के भीतर एक गीतकार उपज रहा था। मानो बिहार के बसई गांव में एक किसान अपने खेतों में फसल ना उगा करके अपने गीतकार बेटे को उगा रहा था, गीतकार बेटे को जन्म दे रहा था। शुरुआत हुई रामलीला के गीतों से, भजनों से, संगीतों से, और ये गीत और संगीत कब उस आठ साल के बच्चे से, उस छोटे से गांव से निकल करके मुंबई और भारत में जा कर के रच बस गए, किसी को खबर भी नहीं हुई। लेकिन इस मुफलिसी के दौर में भी उम्र आठ साल के करीब रही होगी जब उदित नारायण ने अपने गीतों को, अपने गानों को गाना शुरू किया।
और मुंबई पहुंचने के पीछे की भी एक दिलचस्प कहानी जुड़ी हुई थी। दरअसल लगभग 20-22 साल की उम्र में स्थानीय पीएस स्कूल से शिक्षा दीक्षा ग्रहण करने के बाद उनकी सुरीली आवाज़ की वजह से रेडियो काठमांडू नेपाल में उन्हें नौकरी मिल गई और अब छोटे-छोटे मंचों से निकल कर के उनकी आवाज़ रेडियो की दुनिया में धूम मचाने लगी थी। और इसी का परिणाम था कि एक स्कॉलरशिप मिलने की वजह से, जो स्कॉलरशिप संगीत के क्षेत्र में कार्य करने के लिए भारत सरकार के दूतावास के द्वारा प्रदान की जाती थी, उसी छात्रवृत्ति के चलते उन्हें काठमांडू से मुंबई आने का अवसर मिला। और मुंबई आकर के भारतीय विद्या भवन से सांस्कृतिक संगीत सीखने का दौर शुरू हुआ और जो खाली समय बचता उस खाली समय के दौर में वो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर से मुलाकात करते थे कुछ काम ढूंढने के लिए। और धीरे-धीरे यह सफ़र बढ़ता रहा, धीरे-धीरे संगीत की प्रतिभा का विकास होता रहा, धीरे-धीरे उनके सुर से सजी तान को देश के साथ-साथ दुनिया भर में देखा जाने लगा। और जल्द ही 1980 के दशक में आई राकेश रोशन निर्देशित फिल्म 1920 में उन्हें गाने का मौका मिला। और अपनी पहली ही फिल्म में राकेश रोशन और हिंदुस्तान के संगीत जगत के एक मशहूर सिंगर मोहम्मद रफ़ी के साथ उन्होंने गाना गाया। ये फिल्म हिट रही, लेकिन इसके बाद दूसरा काम मिलने में एक लंबा अरसा बीत गया और लगभग 10 वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद उन्हें बेटे की प्राप्ति हुई, उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। एक तरफ पुत्र आदित्य का जन्म हुआ, दूसरी तरफ आमिर खान अभिनीत फिल्म आई कयामत से कयामत तक। और इस फिल्म के सारे के सारे गाने सुपर डुपर हिट हुए, लेकिन इस फिल्म के जो दो गाने थे उन्होंने संगीत जगत में धूम मचा दी। वो गाने थे पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा और दूसरा गाना था ऐ हम सफ़र। 19-20 और कयामत से कयामत तक के बीच में एक ऐसा भी दौर आया जब उदित नारायण ने अपने जीवन में अभिनय को भी स्थान दिया। फिल्म नेपाल की भाषा में थी जिसका नाम था कुसुमे रूमाल, जिसमें उन्होंने एक्टिंग और सिंगिंग दोनों की और नेपाल में यह लगातार 25 हफ्ते तक चली और सुपर डुपर हिट रही। और इस सफ़र के बाद उदित नारायण ने पीछे मुड़कर के नहीं देखा। कई सारे रियलिटी शोज जैसे इंडियन आइडल, सारेगामा और कई सारे इंडियन रियलिटी शोज में उन्होंने जज की भूमिका का भी निर्वहन किया। यह भी बात महत्वपूर्ण है कि जिसका जितना नाम हुआ है वो उतना बदनाम हुआ है। उदित नारायण के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ और उदित नारायण के पीछे इस हलचल का कारण उनकी पत्नियां थीं। दरअसल उदित नारायण के जीवन में दो पत्नियों की कहानी काफ़ी प्रचलित है, जिनकी वजह से उनके खिलाफ वारंट भी कटा, जिसकी वजह से उन्हें समझौता करना पड़ा और जिसकी वजह से उनकी दूसरी पत्नी से पुत्र आदित्य का जन्म भी हुआ। ये सारे खट्टे मीठे अनुभव उनकी शादी की वजह से हुए। आपको बता दें कि उदित नारायण की शादी पहली बार रंजना नारायण झा से हुई, जिसके बारे में उदित नारायण ने कहा कि यह मेरी पत्नी नहीं है। और बाद में बिहार महिला आयोग की प्रमुख मंजू प्रकाश ने इस मामले को सुलझाने के लिए 48 घंटे दिए। मामला नहीं सुलझा और जिसकी वजह से उदित नारायण के ऊपर मुकदमा दायर हो गया। बाद में नीतीश कुमार के आग्रह पर नीतीश कुमार के संज्ञान लेने के बाद ये मामला किसी तरह से सुलझा। दरअसल उनकी पहली पत्नी रंजना नारायण झा सिर्फ अपने पत्नी होने का अधिकार मान रही थी और यह अधिकार उन्हें मिलने के पश्चात दोनों में समझौता हो गया और उनकी दूसरी पत्नी दीपा नारायण झा के साथ उनका विवाहेतर संबंध स्थापित हुआ, विवाहेतर संबंध आगे बढ़ा, जिससे आगे चलकर पुत्र आदित्य नारायण का जन्म हुआ। आदित्य नारायण के बारे में थोड़ी सी बात करें तो आदित्य नारायण भी अपने पिता के पुराने कदमों की ओर बढ़ चले हैं। वो भी एक संगीतकार, एक गीतकार के तौर पर भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं। हालांकि पिता उदित के जैसे ना तो उन्हें शोहरत मिली है और ना ही उन्हें अभी तक पहचान मिली है। आदित्य एक कंट्रोवर्सी के बीच में भी इन दिनों फंसे हुए हैं और जिसमें यह कहा जा रहा था कि सिंगर नेहा कक्कर के साथ उनकी शादी होगी, लेकिन इसे लेकर के उदित नारायण ने साफ किया है कि यह सिर्फ मीडिया के द्वारा फैलाई गई बातें हैं और असलियत में ऐसा कुछ नहीं है। उदित नारायण के जीवन के बारे में बात करने के पीछे एक महत्वपूर्ण बात और भी है। दरअसल उदित नारायण कई भाषाओं में तीस हज़ार से ज़्यादा गाने गा चुके हैं और अड़तीस भाषाओं में इन्होंने गाने गाए हैं और अभी-अभी एक नई भाषा बघेली, जो MADHya Pradesh के विंध्य में बोली जाती है, उसका एक गाना इन्होंने गाया है और गाना गाने की खबर से ही विंध्य और MADHya PRADESH में काफ़ी हर्ष का माहौल है। और इस तरह से इन्होंने अड़तीस भाषाओं में तीस हज़ार से अधिक गाने गा करके एक किसान के गरीबी मुफलिसी से निकल करके, किसान के घर से निकल करके आज विश्व पटल पर अपने संगीत की प्रतिभा का, अपने सुरों के साज का लोहा मनवा रहे हैं। ऐसे ही किसी दूसरे एक्टर की, किसी दूसरे सिंगर की, किसी दूसरे जनप्रतिनिधि की या किसी ऐसे दूसरे महान शख्सियत की बात हम करेंगे अनकही बात अनूप के साथ के अपने अगले अंक में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए मुझे। नमस्कार, धन्यवाद, आदाब, सत श्री अकाल। देखते रहिए THE KHABARDAR NEWS।
खबरदार हिंदी NEWS चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए THE KHABARDAR हिंदी NEWS चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।